Hello friends, welcome to e-commerce talk. Hello friends, welcome to e-commerce talk YouTube channel. Guys, क्या online selling करने के लिए हम जो प्रोडक्ट्स परचेज करते हैं उसका जीएसटी invoice होना चाहिए, तभी हम उसे ऑनलाइन सेल कर सकते हैं या फिर उसका जीएसटी रिटर्न फिल कर सकते हैं। ऐसा डाउट हर online Seller के दिमाग में होता है जो न्यू online selling में आता है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम ये देखेंगे कि जब आप online selling स्टार्ट करते हैं तो कब आपको purchase invoice की रिक्वायरमेंट होती है और कब आपको purchase invoice की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। साथ ही हम ये देखेंगे कि purchase invoice जो होता है वो हमें कैसे प्रॉफिट कराता है या फिर कैसे लॉस कराता है और जीएसटी रिटर्न में purchase invoice का क्या रोल है। सो गाइज, पहले तो ये बात करते हैं कि आपको purchase invoice की रिक्वायरमेंट कब होती है। सो गाइज, जब आप online selling में आते हैं और आप चाहते हो कि आप ब्रांडेड प्रोडक्ट ऑनलाइन सेल करो, जैसे बहुत से ब्रांड होते हैं, पूमा है, बूट है, मिल्टन है, बहुत से ब्रांड है, तो अगर आप इनके प्रोडक्ट्स ऑनलाइन सेल करना चाहते हो तब आपको purchase invoice की बिल्कुल रिक्वायरमेंट होती है। अब यहाँ पर purchase invoice आपको इसलिए चाहिए होता है ताकि आप अमेज़ॉन flipkart में अप्रूवल ले सको उस ब्रांड के प्रोडक्ट को सेल करने के लिए, और time to time Flipkart and Amazon आपसे purchase invoice जो है वो मांगते रहेंगे ताकि वो ये ऑथराइज कर सके कि जो प्रोडक्ट आप उनके प्लेटफॉर्म पर सेल कर रहे हैं वो ओरिजिनल प्रोडक्ट्स हैं। अब यहाँ पर एक बात का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, जब आप ब्रांडेड प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं और आप जो परचेज कर रहे हैं जिस भी डिस्ट्रीब्यूटर से या सप्लाई से आप परचेज कर रहे हैं वो ब्रांड का ऑथराइज डिस्ट्रीब्यूटर होना चाहिए, तभी flipkart या अमेज़ॉन आपको यहाँ पर अप्रूव करता है कि आप ब्रांडेड प्रोडक्ट सेल करें। तो जब भी आप ब्रांडेड प्रोडक्ट सेल करने की सोच रहे हो तो आपको purchase invoice तो लेना ही लेना है, तभी आपको अप्रूवल मिलने वाला है। सो गाइज, अब बात करते हैं कि purchase invoice का रिक्वायरमेंट कब नहीं होता है और बिना purchase invoice के क्या आप ऑनलाइन प्रोडक्ट सेल कर सकते हो। सो गाइज, जब आप अमेज़ॉन या flipkart में अपने ब्रांड नेम से प्रोडक्ट सेल करते हो या जेनरिक ब्रांड नेम से प्रोडक्ट सेल करते हो तो यहाँ पर अमेज़ॉन आपसे बिल्कुल भी purchase invoice नहीं मांगता है। यहाँ पर एक बात का ध्यान रखें, मैंने यहाँ अमेज़ॉन बोला है, मैंने यहाँ पर flipkart नहीं बोला है। अगर आप अमेज़ॉन में अपने ब्रांड नेम से सेल करना चाहते हो तो आपसे बिल्कुल भी purchase invoice नहीं मांगा जाएगा, या फिर आप जेनरिक ब्रांड नेम से सेल करना चाहते हो तो भी आपको यहाँ पर purchase invoice नहीं मांगा जाएगा। यहाँ पर flipkart की बात करें तो flipkart में क्या होता है कि कुछ कैटेगरी ओपन टू सेल होती है, यानी आप यहाँ पर कोई भी ब्रांड नेम डालिए आपको यहाँ पर सेल करना तुरंत ओपन आप कर सकते हैं, यहाँ पर आप तुरंत लिस्टिंग स्टार्ट कर सकते हैं। बट कुछ कैटेगरी में रिस्ट्रिक्शन होता है। अब यहाँ पर जब आप कोई भी ब्रांड नेम देंगे तो यहाँ पर flipkart आपको डायरेक्ट सेल करने नहीं देगा। यहाँ पर आपसे या तो आप उस ब्रांड नाम के अगर ऑनर हो तो आप ट्रेडमार्क दे दीजिए, आपका काम हो जाएगा, या फिर आप अमेज़ॉन में भी आप ट्रेडमार्क दीजिए, आपका काम हो जाएगा। बट अगर आप उस ब्रांड नाम के ऑनर नहीं हो तो flipkart आपसे invoice मांगता है कि आप इस ब्रांड का invoice दीजिए मुझे। तो आपको ये लिस्टिंग करने से पहले चेक करना पड़ेगा कि उस कैटेगरी, जो भी कैटेगरी का प्रोडक्ट है वो उसमें ओपन ब्रांड नेम से आप सेल कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। वो बड़ी आसानी से आप चेक कर सकते हैं। चलिए मैं दिखाता हूँ आप कैसे चेक करेंगे।
सो गाइस, flipkart में होता क्या है कि जब आप कोई प्रोडक्ट लिस्ट करने आएंगे और कोई भी आप कैटेगरी चूज करते हैं, जैसे मैं यहाँ टॉयलेट ब्रश चूज करता हूँ तो यहाँ मुझे सेलेक्ट ब्रांड का ऑप्शन आएगा। सेलेक्ट ब्रांड के ऑप्शन में अगर मैं कोई भी एक ब्रांड डाल देता हूँ, मान लीजिए एक्स एक्स वाई, और यहाँ पर मैं चेक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए आपको क्रिएट लिस्टिंग का आ गया। तो यहाँ पर आपसे कोई भी invoice नहीं मांगा जा रहा है, ना ही आपका ब्रांड रजिस्ट्रेशन मांगा जा रहा है, ना आपका ट्रेडमार्क मांगा जा रहा है। यहाँ पर सिंपली बताया जा रहा है कि आप इसमें ओपन ब्रांड नेम के नेम से आपको ये मिल जाएगा, बट कोई भी सेलर आके आपके लिस्टिंग पे मैपिंग बाद में कर सकता है। बट गाइज यहाँ पर तो सिंपली आप लिस्ट आराम से कर लोगे, बट कुछ लिस्टिंग ऐसी होती है, कैटेगरी सॉरी ऐसी होती है जहाँ पर आपको invoice देना पड़ता है या फिर आपको ट्रेडमार्क सर्टिफिकेट या ब्रांड ब्रांड ऑथराइजेशन लेटर देना पड़ता है। जैसे मैं मान लीजिए एक कैटेगरी में आपको शो करता हूँ जहाँ पर आपको डायरेक्ट लिस्टिंग करने नहीं मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर एक सर्च करता हूँ, आप अपना कोई भी लिस्टिंग कर रहे हो तो पहले ऐसे चेक कर लीजिए कि आपको बिल की जरूरत होगी या नहीं होगी। तो मैं यहाँ पर देखिए करता हूँ रोटी मेकर। तो गाइस जब मैं रोटी मेकर यहाँ पर अगर इस कैटेगरी की मैं बात करूँ तो देखिए यहाँ पर अगर मैं सेलेक्ट ब्रांड करता हूँ और सेम मैं ब्रांड यहाँ पर इंटर करता हूँ तो यहाँ पर मुझे ये डायरेक्ट लिस्ट करने नहीं दिया जाएगा। तो देखिए मैं यहाँ पर यहाँ पर देखिए अप्लाई पर अप्रूवल आ रहा है, तो अप्लाई पर अप्रूवल आ रहा है और यहाँ पर नीचे देख सकते हैं किस तरह का डॉक्यूमेंट आपसे मांगा जा रहा है। देखिए यहाँ पर अभी देखिए पहले तो यहाँ पर invoice भी आता था, बट अभी देखिए invoice भी हटा दिया गया है। यहाँ पे अभी यहाँ पे क्या आपसे मांगा जा रहा है कि आपको ट्रेडमार्क सर्टिफिकेट देना है रजिस्टर्ड, या ट्रेडमार्क सर्टिफिकेट आपने अप्लाई किया है, या ब्रांड ऑथराइजेशन लेटर, इनमें से अगर आप कुछ यहाँ पर आपको अपलोड कर सकते हो। पहले यहाँ पर invoice का भी ऑप्शन आता था, बट अब देख सकते हैं invoice का भी ऑप्शन यहाँ से हटा दिया गया है। तो आपको ये आपको यहाँ पर अदर डॉक्यूमेंट्स में से दे के आप invoice अपलोड करके चेक कर सकते हो, आपको अप्रूवल मिलता है तो सही है, नहीं तो फिर आपको ट्रेडमार्क सर्टिफिकेट या फिर आपको ब्रांड ऑथराइजेशन लेटर दोनों में कुछ एक देना पड़ेगा। तो गाइस इस तरह आप पहले चेक कर लीजिए किसी भी कैटेगरी के प्रोडक्ट को बाय करने से पहले कि आपको वहां पर ओपन ब्रांड नेम से लिस्टिंग करने उस कैटेगरी में मिल रही है या फिर नहीं मिल रही है।
सो गाइस जब आप एक बार चेक कर लेते हैं कि हाँ ये ओपन ब्रांड नेम है तो आप बिना invoice का भी सेल कर सकते हैं। बट अगर ये ओपन ब्रांड नहीं नेम नहीं है तो यहाँ पर आप, क्योंकि आपके पास ट्रेडमार्क नहीं है तो यहाँ पर आपको invoice यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। बात करें अमेजोन की, तो अमेजोन में आप जी टी एन लेके या अपना ब्रांड रजिस्टर कर करके आसानी से प्रोडक्ट सेल कर सकते हो। यहाँ आपसे purchase invoice नहीं मांगा जाता है। अगर आपके पास ट्रेडमार्क है तो flipkart में भी आप बिना purchase invoice के सेल कर सकते हो। बस आपको अपना ब्रांड नेम रजिस्टर करना है और ट्रेडमार्क के लिए अप्लाई करना है।
सो गाइज अब हम बात करते हैं कि purchase invoice लेने से आपको क्या प्रॉफिट होता है और जीएसटी में इसका इम्पैक्ट कैसे देखने को मिलता है। सो गाइज मान लीजिए आपने कोई प्रोडक्ट परचेज किया और आपने जीएसटी बिल में परचेज किया, आपने 200 जो प्राइस है, एक प्रोडक्ट का प्राइस है 200 और आपने 20 पीसेस परचेज किया, तो आप वहाँ पर पे करोगे 4000 और उस प्रोडक्ट के ऊपर आपने 18% का जीएसटी दिया, तो 720 रुपये आपने जीएसटी दिया, यानी टोटल आपका बिल का अमाउंट हो गया 4720।
अब मान लीजिए आपने इस प्रोडक्ट को सेल किया और आपने इस प्रोडक्ट को 300 पर पीस करके सेल किया, यहाँ पर आपने जो सेलिंग अमाउंट आपका हो जाएगा टोटल 6000 और आप भी कस्टमर से जीएसटी लोगे तो यहाँ पर आपने जो जीएसटी लिया वो 1018 रुपीज आपने लिया और यहाँ पर आपका टोटल जो यहाँ पर सेल अमाउंट हो जाएगा वो 7800 हो जाएगा। अब जब आप जीएसटी पे करने जाओगे, अपना रिटर्न फिल करने जाओगे, तो जीएसटी फिल करने का जो होता है फॉर्मूला ये होता है कि आपने जो टैक्स पे किया है, आपने जो टैक्स पे किया है वो आपका माइनस हो जाएगा, यानी आपने जो भी टैक्स लिया है उसमें से आपने जितना टैक्स पहले पे कर दिया वो माइनस हो जाएगा। तो हमने देखिए कस्टमर से 1080 रुपीज टैक्स तो लिया, बट हमने परचेज करते समय 720 रुपीज टैक्स दिया है तो वो माइनस हो जाएगा और हमें टैक्स ओनली भरना पड़ेगा six three hundred sixty rupees only हमें जीएसटी पे करना पड़ेगा। अब यदि आपने यहाँ पर जीएसटी बिल नहीं लिया होता तो सोचिए क्या होता। आपने यहाँ ये जो आप जो टैक्स माइनस होता है जब आप रजिस्टर्ड पर्सन से परचेज करते हो तभी माइनस होता है, क्योंकि आपके जीएसटी पोर्टल के आप टू ए कॉलम कॉलम में जाओगे तो वहां पर आपको ये शो होता है कि आपने जिस जिस सप्लायर से परचेज किया है उनका एंट्री वहां शो होता है। अगर उनका एंट्री शो हो रहा है तभी आप ये आपका ये माइनस होगा। अगर आपका वहां पर purchase invoice शो कर रहा है कि 720 का सेलर ने परचेज किया है और जीएसटी पे किया 720 रुपीज, तो ही आपका जो ये आउटपुट टैक्स है वो माइनस होगा। तो अगर आप जीएसटी में नहीं लोगे तो क्या होगा कि आपने यहाँ पर 720 रुपीज तो उनको दे दिया, आगे आपने जीएसटी बिल लिया नहीं हो सकता तो वो आपसे तो जीएसटी ऐड करके ही लेंगे। तो कई सेलर होते हैं जो जीएसटी ऐड करके नहीं लेते हैं, तो उस केस में क्या होगा कि आप जीएसटी अगर बिना जीएसटी वाले बिल ले रहे हो तो आपको ज़्यादा टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा। बट अगर वो जीएसटी भी ले रहे हैं और आप जीएसटी बिल नहीं ले रहे हो तो आपको यहाँ पर एक बार जीएसटी पे करना पड़ा, और क्योंकि वो अपने विदाउट जीएसटी बिल में लिया है तो आपका वो टू ए में शो ही नहीं करेगा, तो यहाँ पर आपको फिर इतना और पे करना पड़ेगा, क्योंकि आपका यहाँ पर सेवन ट्वेंटी रुपीज माइनस नहीं होगा, आपको पूरा वन थाउजेंड एटी रुपीज पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो वन थाउजेंड एटी रुपीज आप यहाँ पे पे कर रहे हो गवर्नमेंट को, और प्लस यहाँ पर सेलर को भी आपने सेवन ट्वेंटी रुपीज दिया है प्रोडक्ट के ऊपर। तो ये हो जाता है जब आप बिना जीएसटी बिल के ले रहे हो। हाँ, यही सिर्फ लॉस होता है कि आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिल पाता है। अगर सेलर आपसे जीएसटी चार्ज नहीं कर रहा है और वो आपको सिर्फ प्रोडक्ट के प्राइस में ही प्रोडक्ट दे दे रहा है तो फिर आपका कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आपको आईटीसी फिर आपको क्लेम ही नहीं करना है, डायरेक्ट आपको one hundred one thousand eighty rupees pay कर देना है। तो इस ये एग्जाम्पल लेके मैंने आपको बताया। तो गाइज आई होप आपको समझ में आया हो कि purchase invoice की हमें रिक्वायरमेंट क्यों होती है, कब होती है, किसमें क्या प्रॉफिट है, क्या लॉस है। अगर आपको अभी अभी भी कोई डाउट रह गया होगा इस purchase invoice से रिलेटेड तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट डीएम कर, कर सकते हो, या फिर आप सीधे इस वीडियो के नीचे कमेंट भी कर सकते हो। तो thank you for watching this video. Video पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही हमारे चैनल पर नए हैं तो कर दिए चैनल को सब्सक्राइब। इस चैनल पर मैं आपके लिए online selling से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। Thank you for watching this video.